Hello everyone, TIKLE'S ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका फोर्टीन्थ प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। तो देखिए जो प्रॉब्लम आज हमें सॉल्व करना है वो आपके सामने है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पढ़ेंगे। यहाँ पे एक सर्किट दिया है और इसके लिए क्वेश्चन में लिखा है find the current in the circuit by using KVL, यानी by using KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW। तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखो यहाँ ये सर्किट में सिर्फ एक सिंगल लूप दिया है, ठीक है। देखो एक सिंगल लूप है, ठीक है, और ये जाहिर सी बात है अगर ये सिंगल लूप है तो ये सिंगल लूप में सिंगल करंट फ्लो होगा, ना कहीं करंट डिवाइड होगा ना कुछ। यहाँ पे कहीं पे भी नोड वगैरह कुछ भी नहीं दिया है, एक सिंगल लूप दिया है। तो हमें ये लूप में जो करंट फ्लो हो रहा है, यानी ये जो सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है, हमें ये करंट यहाँ पे फाइंड आउट करना है। अब ये जो करंट है ये क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है या एंटी क्लॉकवाइज फ्लो हो रहा है वो हमें नहीं पता, जबकि यहाँ क्वेश्चन में ऑलरेडी जो सर्किट दिया है उसमें डायग्राम में ये देखो यहाँ पे करंट का डायरेक्शन दिया है, करंट आए, ये हमें फाइंड आउट करना है। और ये जो डायरेक्शन दिया है ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज दिया है, ये जस्ट ऐसा दिया है, एग्जाम में ऐसा ही ये आया था, लेकिन ये जो एंटी क्लॉकवाइज दिया है एक्चुअली ये करंट क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है वो हमें चेक करना पड़ेगा और उसी के अकॉर्डिंग हम सॉल्व करेंगे। और जरूरी नहीं है कि यहाँ पे जो करंट का डायरेक्शन दिया है वही डायरेक्शन लेके सॉल्व करना, ये जरूरी नहीं है। चॉइस आपका है, या तो आप गिवन करंट डायरेक्शन जो दिया है वो लेके सॉल्व करो या तो इसका अपोजिट डायरेक्शन लेके सॉल्व करो, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर देखना एक ही आएगा। और अब देखो हम आपको ये जो प्रॉब्लम है ये तीन अलग-अलग तरह से सॉल्व करके बताएंगे, तीनों तरीके से आंसर एक ही आएगा। देखो तीन मेथड, मेथड वन टू थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे जो है, आ, एग्जाम में अगर इस टाइप का प्रॉब्लम आया तो आपको कोई भी एक मेथड का यूज करके सॉल्व करना है, आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो अगर यहाँ पे हमें इसको KVL से सॉल्व करना है तो KVL में दो ऑप्शन आएंगे। पहला ऑप्शन ये है कि आप ये लूप में करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करो, ये पहला ऑप्शन। और दूसरा ऑप्शन कि आप ये लूप में करंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज लेके सॉल्व करो। दोनों के थ्रू फाइनल आंसर एक ही आएगा, यानी करंट I एक ही आएगा, ठीक है। चलो अब हम एक काम करते हैं, सबसे पहले ये जो लूप दिया है इसमें ये जो करंट का डायरेक्शन जो दिया हुआ है ऑलरेडी जो गिवन है यही डायरेक्शन लेके पहले सॉल्व करेंगे। जैसा हमने कहा ये एंटी क्लॉकवाइज है, देखो ये ऐसा है, यहाँ पे ये लूप में KVL अप्लाई करेंगे और देखेंगे आई का वैल्यू क्या मिलता है, ठीक है। तो ये रहेगा फर्स्ट मेथड, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे apply KVL in the given loop. अब यहाँ पे देखो ये पूरे लूप में कितने एलिमेंट्स है वो चेक करो, ठीक है। तो ये देखो ये लूप में टोटल यहाँ फाइव एलिमेंट्स है, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, तीनों का वैल्यू है टू ओहम। ये बैटरी, ये बैटरी, दोनों बै-, जो बैटरी है उसका वोल्टेज दिया है, इसका नाइन वोल्ट की बैटरी है, ये थ्री वोल्ट की बैटरी है, यानी दोनों वोल्टेज सोर्सेस है।
तो इस तरह से टोटल फाइव एलिमेंट्स है। इसका मतलब जो है फाइव टर्म्स का इक्वेशन यहाँ पे बनने वाला है KVL का। अब KVL अप्लाई करते समय जो लूप करंट आपने लिए हैं, ये देखो ये करंट का जो डायरेक्शन है ये हमने एंटी क्लॉकवाइज लिए हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे वोल्टेज सोर्सेस के साथ। देखो वोल्टेज सोर्सेस में आपको करंट का डायरेक्शन यानी करंट चेक करना है कि वोल्टेज सोर्स में करंट नेगेटिव साइड से एंटर कर रहा है या पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है, ये आपको चेक करना पड़ेगा। अगर करंट वोल्टेज सोर्स में निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू निगेटिव में लो, और अगर करंट वोल्टेज सोर्स में पॉजिटिव साइड से एंटर करता है तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू पॉजिटिव में लो। ठीक है, तो चलो हम यहाँ पे चेक करेंगे। ये देखो ये जो करंट है ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज है और ये करंट हम ये जो वोल्टेज सोर्स है थ्री वोल्ट हम यहाँ पे चेक करेंगे। तो ये जो थ्री वोल्ट है इसका प्लस माइनस कहाँ है, देखो ये है इधर प्लस, ये माइनस, यहाँ पे भी ये है प्लस और ये है माइनस। ठीक है, ओके। अब चेक करो कि ये जो करंट आए है ये ये वोल्टेज सोर्स में निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है या पॉजिटिव साइड से। तो ये जो करंट है ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज है और ये करंट ये वोल्टेज सोर्स में यानी बैटरी में यहाँ पे निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है, देखो यहां से एंटर करेगा। ठीक है, इसका मतलब इसका वैल्यू जो है हम यहाँ पे लिख लेंगे माइनस थ्री, तो हम यहां लिख लेंगे माइनस ऑफ थ्री। ठीक है, उसके बाद चलो ये वोल्टेज सोर्स की बात करेंगे तो ये वोल्टेज सोर्स में ये करंट कहां से एंटर कर रहा है, तो देखो ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज है और ये करंट ये बैटरी में इधर पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है, देखो यहाँ पे ये देखो प्लस साइड से एंटर कर रहा है। ठीक है ना, तो हम उसका वैल्यू लेंगे प्लस में, that is nine. ये देखिए इस तरह से। अगर आपने इसका उल्टा रूल यूज किए तो भी चलता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। उल्टा रूल मतलब वोल्टेज सोर्स में निगेटिव साइड से एंटर करने पर आप उसका वैल्यू पॉजिटिव में लो और पॉजिटिव साइड से एंटर करने पर वैल्यू निगेटिव में लो। आप इसके थ्रू भी सॉल्व कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर एक ही आता है। ठीक है, आप चाहे तो रफ में सॉल्व करके चेक कर लो। ठीक है, तो यहाँ पे हमने एक, एक स्पेसिफिक रूल से सॉल्व करना था तो ये हम सॉल्व कर रहे हैं। तो वोल्टेज सोर्सेस का वैल्यू हो गया और अब बाकी जितने भी एलिमेंट्स हैं ये टू ओहम, टू ओहम, टू ओहम, ये सबके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप यहाँ पे ले लो। ठीक है, तो ये सभी में से फ्लो होगा करंट आए, इसमें से भी आई फ्लो होगा, इसमें से भी आई फ्लो होगा, इसमें से भी आई फ्लो होगा। तो जाहिर सी बात है सभी के अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप रहेगा टू इंटू आई, क्योंकि यहां का आर है टू और इसमें से फ्लो होगा आई, टू इंटू आई, इसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप, इसके अक्रॉस का भी वही टू आई और इसके अक्रॉस का भी वही टू आई। तो ये हम सीधा सीधा यहां प्लस में लिख लेंगे, plus two I plus two I plus two I equal to zero. ठीक है, और अब यहां पे सॉल्व करो, ये माइनस थ्री प्लस नाइन यानी सिक्स और ये हो जाएगा plus six of I equal to zero. ठीक है, अब ये जो सिक्स है इसको उधर शिफ्ट करो तो ये माइनस हो जाएगा six I equal to minus of six, so I का वैल्यू हमें मिल जाएगा यहाँ माइनस ऑफ वन एम्पियर। तो फाइनली करंट I हमें मिल चुका है। क्वेश्चन में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो हमने फाइंड आउट कर लिए। करंट I is यहाँ पे माइनस वन एम्पियर, लेकिन करंट का वैल्यू हमेशा निगेटिव नहीं पॉजिटिव में आपको शो करना चाहिए। तो अगर आपको करंट का वैल्यू पॉजिटिव में शो करना है तो करंट का डायरेक्शन आपको चेंज कर, करना पड़ेगा। तो ये जो करंट का डायरेक्शन, ये ये जो करंट का आंसर हमने निकाले माइनस वन एम्पियर, ये एंटी क्लॉकवाइज के लिए है। देखो जब हमने करंट का डायरेक्शन ऐसा एंटी क्लॉकवाइज लिए ना, देखो जब ऐसा एंटी क्लॉकवाइज लिए उसके लिए ये माइनस में है, ठीक है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे माइनस साइन हटाना है तो हम हटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखो करंट I का वैल्यू हम यहाँ लिख लेंगे वन एम्पियर प्लस में। अब ये करने से आपको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्शन चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि आपने माइनस को हटा दिए। तो अब ये जो डायरेक्शन है इसके लिए रहेगा क्लॉकवाइज। देखो ये क्लॉकवाइज के लिए प्लस हो गया, एंटी क्लॉकवाइज के लिए माइनस, तो क्लॉकवाइज के लिए प्लस, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट मेथड। और अब चलो सेकंड मेथड की तरफ चलते हैं। सेकंड मेथड से भी देखना यही आंसर आएगा। सेकंड मेथड में भी हम KVL का यूज करने वाले हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पे करंट का डायरेक्शन चेंज कर देंगे। देखो जो करंट हमने इसके पहले एंटी क्लॉकवाइज लिए थे वो करंट अब हम यहाँ पे क्लॉकवाइज ले लेंगे। देखिए करंट का डायरेक्शन हमने लूप में ऐसा क्लॉकवाइज ले लिए, बाकी सब कुछ सेम है। तो जाहिर सी बात है हम यहाँ पे लिख लेंगे, फिर से हम KVL अप्लाई करेंगे। और जो लास्ट जो थर्ड मेथड रहेगा, थर्ड मेथड हम आपको ओम्स लॉ के थ्रू सॉल्व करके बताएंगे। ओम्स लॉ के थ्रू भी सॉल्व करते आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि उसमें यहाँ पे सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन का यूज होने वाला है, तो वो भी हम आपको बताएंगे थर्ड मेथड में। चलो यहाँ पे फिर से हम लिख लेंगे अप्लाई KVL इन लूप। तो देखो KVL अप्लाई करेंगे लूप में, तो लूप में टोटल फाइव एलिमेंट्स है, फाइव एलिमेंट्स है तो फाइव टर्म्स यहाँ पे इक्वेशन में आएंगी। यहाँ पे भी आई थी one two three four five terms आई थी, तो यहाँ पे भी आएंगी। अब हमने करंट का डायरेक्शन चेंज किया है, जो इसके पहले एंटी क्लॉकवाइज था वो हमने क्लॉकवाइज दिया है, ठीक है। जो करंट का डायरेक्शन दिया है ये वाला, इसके तरफ आप ध्यान मत दो, इसको इग्नोर करो। ये हमने करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज दे दिए। और अब चलो यहाँ पे KVL अप्लाई करना है, तो रूल वही है, वोल्टेज सोर्स में अगर निगेटिव साइड से एंटर कर रहा है करंट तो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू निगेटिव में लो, पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है करंट तो पॉजिटिव उसका वैल्यू प्लस में ले लो, ठीक है। तो ये करंट ऐसा क्लॉकवाइज है, ठीक है। तो ये करंट, ये देखो ये वोल्टेज सोर्स में ये करंट ऐसा पॉजिटिव साइड से एंटर कर रहा है, देखो ऐसा क्लॉकवाइज, ठीक है ना, ऐसा प्लस साइड से एंटर कर रहा है, तो इसका वैल्यू प्लस में आएगा। और ये जो वोल्टेज सोर्स है इसमें ये करंट ऐसा क्लॉकवाइज, देखो यहाँ पे माइनस, देखो इधर लिखा है तो इधर से एंटर कर रहा है, ठीक है, इसका मतलब इसका वैल्यू माइनस में आएगा। तो ये हम यहां लिख लेंगे थ्री माइनस नाइन ऐसा, ठीक है। और अब जो रिमेनिंग are है उनके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप लिखना है, इसके अक्रॉस का वोल्टेज ड्रॉप टू आई, यहां पे भी टू आई और यहां पे भी टू आई, तो ये हम यहां लिख लेंगे प्लस, बाकी एलिमेंट्स प्लस में रहेंगे, plus two I plus two I plus two I equal to zero, ठीक है। और अब इसको सॉल्व करो तो ये थ्री माइनस नाइन, तो ये minus of six plus of six of I equal to zero, तो ये हो गया six of I Equal to six. So finally हमें आई मिल गया यहाँ पे कितना, वन एम्पियर। देखो आंसर फिर से वही आया है, हमने आपको कहा था कि आंसर सेम आता है, लेकिन ये देखो आंसर जो है अब प्लस में आया है, जबकि इसके पहले का आंसर पहले माइनस में आया था, फिर हमने माइनस साइन हटा के उसको प्लस करे। यहाँ पे भी देखो, अब यहाँ पे जो हमने सॉल्व किए, यहाँ पे पहले बार में ही आंसर प्लस में आया। ये जो आंसर प्लस में आया ये कौन से डायरेक्शन के लिए आया, जब हमने डायरेक्शन क्लॉकवाइज लिए उसके लिए आया। इसका मतलब ये जो वन एम्पियर है ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन के लिए है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन के लिए वन एम्पियर प्लस में। लेकिन अगर आप चाहें तो इसका डायरेक्शन चेंज करो, ठीक है। सो अगर आपको डायरेक्शन चेंज करना है तो ये प्लस का यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस वन एम्पियर हो जाएगा, ठीक है। और अब ये जो माइनस वन एम्पियर है ये एंटी क्लॉकवाइज के लिए हो जाएगा, तो साइड में हम यहाँ पे डायरेक्शन दे देंगे, ये एंटी क्लॉकवाइज के लिए है। ये देखो ये एंटी क्लॉकवाइज के लिए, क्लॉकवाइज के लिए प्लस, एंटी क्लॉकवाइज के लिए माइनस। देखो हमने दोनों तरीके से आपको बता दिए, एग्जाम में चाहे तो आप ऐसा सॉल्व करो फुल मार्क्स मिलते हैं, चाहे तो आप ऐसा सॉल्व करो कोई दिक्कत नहीं है, चॉइस आपकी है, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट मेथड, ये सेकंड मेथड। और अब चलो थर्ड मेथड। थर्ड मेथड में हमें क्या करना है, इसको ओम्स लॉ के थ्रू सॉल्व करना है। अगर ओम्स लॉ के थ्रू सॉल्व करना है तो ओम्स लॉ में आपको पता है कि करंट फाइंड आउट करने का फार्मूला क्या होता है। तो यहाँ पे ये सर्किट का करंट हमें फाइंड आउट करना है, करंट I. तो करंट I find out करने का फार्मूला होता है I equal to V by R, ये होता है। तो अगर आपको टोटल करंट फाइंड आउट करना है तो टोटल करंट के लिए total voltage by total R का यूज करना पड़ेगा। टोटल वोल्टेज यहाँ पे क्या है, तो देखो यहाँ पे बैटरी है दो दो है, ठीक है। तो ये दोनों जो बैटरी है, ये दोनों जो वोल्टेज सोर्सेस है वो सीरीज में है, देखो इस तरह से सीरीज में है। और जो रिमेनिंग रेजिस्टेंसेस है वो भी सभी सीरीज में है। देखो ये जो टू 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 ओम है ये भी सभी सीरीज में है। इसका मतलब तीनों आर को जब आप प्लस करेंगे two plus two plus two तो वो हो जाएगा सिक्स ओम, ठीक है। देखो यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन को सॉल्व करेंगे, वोल्टेज सोर्स वोल्टेज सोर्स के साथ सीरीज में सॉल्व करो और रे, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस के साथ सीरीज में सॉल्व करो। तो सॉल्व करने के बाद सर्किट क्या बनेगा, देखो सर्किट हम आपको बता रहे हैं, सर्किट ऐसा बनेगा, तीनों R two ohm two ohm two ohm, तो वो हो गया सिक्स ओहम, तीनों को ऐड कर लिए। और जो वोल्टेज सोर्स है वो दोनों वोल्टेज सोर्सेज सीरीज में सॉल्व करना है तो वोल्टेज सोर्स का रूल पता होना चाहिए। रूल ये है कि वोल्टेज सोर्सेस अगर इक्वल साइन के साथ सीरीज में है तो उनका वैल्यू का सब्सट्रैक्शन करना पड़ता, और अगर वोल्टेज सोर्स अनइक्वल साइन के साथ सीरीज में है तो उनकी वैल्यूज का एडिशन करना पड़ता। तो आपको क्या दिख रहा है, ये जो बैटरी है, ये जो वोल्टेज सोर्स है, इसका प्लस इधर है, देखो राइट साइड में प्लस है, इसका भी राइट साइड में प्लस है, और इधर से दोनों कनेक्टेड है, इसका मतलब दोनों इधर से सीरीज में ज्वाइंट है।
इसका प्लस इसके प्लस में गया है, या उल्टा बोलो इसका प्लस इसके प्लस में गया है। इसका मतलब यह है कि दोनों प्लस प्लस सीरीज में है, यानी ये वोल्टेज सोर्सेस इक्वल साइन के साथ सीरीज में है। ये इक्वल हो गया ना, प्लस प्लस इक्वल साइन के साथ सीरीज में है। तो हमने क्या रूल बताया है कि अगर वोल्टेज सोर्सेस इक्वल साइन के साथ सीरीज में हो तो दोनों में सब्सट्रैक्शन होता है। तो अब आपको ये दोनों का सब्सट्रैक्शन करना पड़ेगा। तो nine minus three, nine minus three कितना, सिक्स। तो हम यहां लिख लेंगे सिक्स वोल्ट। लेकिन सब्सट्रैक्शन होने के बाद आपको प्लस माइनस किसका देना है, तो जो वोल्टेज सोर्स का वैल्यू बड़ा है उसका प्लस और माइनस आपको शो करना है। देखो ये दोनों में से ये वैल्यू बड़ा है नाइन वोल्ट, तो आपने नाइन माइनस थ्री करे सिक्स आया, तो ये जो आ, आ, बड़ा जो वोल्टेज सोर्स है उसका प्लस माइनस यहां दे दो, तो ये प्लस इधर ये माइनस, ठीक है। इस तरह से ये हमने यहाँ पे सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन का यूज करके वोल्टेज सोर्सेज को सीरीज में ऐड किए और रेजिस्टेंसेस को भी हमने सीरीज में ऐड किए। तो ये जो सर्किट था ये सर्किट अब ऐसा बन गया। और अब यहाँ पे करंट आई फाइंड आउट करना है, तो करंट आई, ये देखो करंट आई ये जो आपको निकालना है ये ओम्स लॉ से मिल जाएगा। तो फार्मूला हमने आपको बताया है। So by using Ohm's law यहां लिख लेंगे we have I equal to by using Ohm's law V by R, ठीक है। तो बस V कितना है, ये, ये सर्किट में V है सिक्स और R कितना है, R भी है सिक्स, तो ये हो गया वन एम्पियर। तो फाइनली करंट I मिल गया जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था। अगर ये प्रॉब्लम एग्जाम में ओम्स लॉ के थ्रू सॉल्व करने के लिए आया तो आपको ऐसा सॉल्व करना है। अगर ये प्रॉब्लम बाय यूजिंग KVL से सॉल्व करने को आया तो आपको ऐसा सॉल्व करना है। अभी फिलहाल ये प्रॉब्लम एग्जाम में आया था, बाय यूजिंग KVL से सॉल्व करने के लिए कहा था, इसलिए हमने आपको ये दोनों तरीके बता दिए। दोनों में से कोई भी एक तरीका आप यूज करो फॉर KVL और ये तरीका आप यूज करो फॉर ओम्स लॉ। इस तरह से फाइनली प्रॉब्लम में जो फाइंड आउट करने के लिए कहा था वो हमने फाइंड आउट कर लिए। प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। ये प्रॉब्लम आपको अपनी practice book में जरूर सॉल्व करके देख लेना चाहिए। ये था KIRCHHOFF'S VOLTAGE LAW, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर 14। इसके पहले जो हमने इसके 13 problems लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ problems कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.